हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं रिपेयर करूंगा इस डिजिटल सेट टॉप बॉक्स को, जो कस्टमर ने मेरे को बोला है कि इस बॉक्स के अंदर जो प्रॉब्लम आ रहा है वो ऑडियो वीडियो आउटपुट नहीं हो रहा है, लेकिन ये जो सेट टॉप बॉक्स है ये चालू हो रहा है। चलिए सबसे पहले हम इसके अंदर 12 वोल्ट पावर सप्लाई इनपुट करेंगे, चेक करेंगे कि ये पावर ऑन होता है कि नहीं। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो इसका जो पावर इंडिकेटर है वो जल रहा है, लेकिन इसके अंदर से जब इसका आउटपुट चेक करने जा रहा हूँ यानी कि ऑडियो वीडियो सिग्नल, वो आउटपुट नहीं हो रहा है। तो चलिए हम इसको खोल के देखेंगे कि इस बॉक्स के अंदर क्या प्रॉब्लम हो सकता है। दोस्तों मैं आप लोगों को पहले ही बताया था कि किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट का अगर पावर का प्रॉब्लम हो तो वो आपको पावर सप्लाई सेक्शन चेक करना होगा, लेकिन इसके अंदर ऑडियो वीडियो आउट का प्रॉब्लम है तो हमें सबसे पहले चेक करेंगे। इसको खोलने के बाद ही हमें पता चलेगा कि इस बॉक्स का अंदर कंडीशन कैसा है। ओ हो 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 दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हो इसके अंदर हालात क्या हो चुका है। मुझे लगता है दोस्तों कि इस प्रकार के जब भी कोई भी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट के अंदर हमें देखने को मिलता है तो उसके अंदर जो सोल्डरिंग होता है वो टूट जाता है, यानी कि कनेक्शन ब्रेक हो जाता है। तो वही हम चेक करेंगे। सबसे पहले तो इसको अच्छे से क्लीन करेंगे और क्लीन करने के बाद माइक्रोस्कोप के ज़रिए हम देखेंगे कि इसके अंदर जो भी कंपोनेंट्स लगा हुआ है उसके अंदर जो सोल्डरिंग होता है, खास करके जो डुअल इनलाइन पैकेज का कंपोनेंट्स होता है, वो सारे के सारे माइक्रोस्कोप के ज़रिए चेक करेंगे। तो, तो चलिए दोस्तों अब हम इसको अच्छे से क्लीन करता हूं और आपको दिखाता हूं कि इसके अंदर कौन कौन सा कंपोनेंट्स लगा हुआ है। दोस्तों हमारा क्लीनिंग प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है और देख सकते हो पीसीबी एकदम नीट एंड क्लीन आपको देखने को मिल रहा है। तो जैसे ही हमने इसको क्लीन किया हूँ और अब बढ़ी आते हैं इसके अंदर हम पावर सप्लाई देके देखेंगे कि इसका जो पावर इंडिकेटर है वो जल रहा है या नहीं, ताकि आपको पता चले कि ये जो बोर्ड है यानी कि सेट टॉप बॉक्स का बोर्ड है ये बिल्कुल सही है। तो जैसे कि आप देख सकते हो इसका जो पावर इंडिकेटर है वो जल रहा है बिल्कुल सही तरीके से। अब मैं इसका जो वोल्टेज है वो चेक करेंगे, क्योंकि इस पीसीबी के अंदर सिर्फ एक ही वोल्टेज रेगुलेटर लगा हुआ है। तो हम इसके वोल्टेज रेगुलेटर के जो आउटपुट पॉइंट है हम वहाँ पे चेक करेंगे कि वोल्टेज वहाँ तक पहुँच रहा है कि नहीं। उसके बाद हम इसको माइक्रोस्कोप के जरिए देखेंगे कि इसका जो डुअल इन लाइन पैकेज का जो भी कंपोनेंट्स है, जो भी लेग्स है, उस लेग्स को हम चेक करेंगे कि कनेक्शन सही से हुआ है कि नहीं, क्योंकि ऐसा कई बार होता है कि जब आपके पीसीबी के ऊपर मॉइस्चराइज पड़ जाता है तो उसका जो लेग्स है वो पीसीबी से डिस्कनेक्ट हो जाता है। तो चलिए दोस्तों इसके जो वोल्टेज रेगुलेटर पे हम वोल्टेज चेक करते हैं और देखते हैं कि वोल्टेज हमें कितना मिल रहा है और उसके बाद ही हम इसके माइक्रोस्कोप के जरिए चेक करेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि 1.8 वोल्ट हमें मिल रहा है और ये जो वोल्टेज है ये रैम का वोल्टेज है, ताकि इस जो पीसीबी है इस पीसीबी को कंट्रोल करने के लिए जो भी लॉजिक इस बोर्ड के अंदर लगा हुआ है सेट टॉप बॉक्स के, तो उसका अंदर जो रैम हो उस रैम को कंट्रोल करने के लिए एक ही वोल्टेज रेगुलेटर दिया गया है। तो चलिए दोस्तों, हमें यहाँ पे तो वोल्टेज का जो वैल्यू है वो सही से मिल रहा है। तो अब हम इसका जो तो अब हम इसका जो डुअल इन लाइन का जो पैकेज का कंपोनेंट्स है उसको हम चेक करेंगे पीसीबी के साथ कनेक्शन हुआ है या नहीं। दोस्तों आप ये जो फुटेज देख रहे होंगे ये माइक्रोस्कोप के ज़रिए आप देख रहे होंगे। तो चलिए आप पीसीबी को इसको पीछे नीचे रखता हूँ और आप देख सकते हो दोस्तों इसका जो आरसी जैक है, यानी कि जहाँ पे हम लोग टीवी के साथ कनेक्शन करने के लिए जो जैक दिया हुआ है उस जैक को हम जब चेक करने के लिए गया तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये ड्राई हो चुका है सोल्डर। तो इसी के वजह से हमें जो आउटपुट है एवी का वो नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पे हमारा तीन टोटल एवी का आउटपुट सिग्नल के लिए यहाँ पे जैक दिया गया है और तीनों के तीनों जो आउटपुट का जैक है वो ड्राई हो चुका है, इसीलिए हमें आउटपुट पे जो वोल्टेज है और सिग्नल है वो नहीं जा पा रहा था। तो इस प्रकार का जो प्रॉब्लम है आपको जब पीसीबी के अंदर इस तरह का मॉइस्चराइज पड़ जाता है तभी हमें देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम क्या करेंगे कि जो जो आ, मतलब लेग्स ड्राई हो चुका है उसको हम रिसोल्डर करेंगे और देखेंगे इसका जो आउटपुट है वो सिग्नल आता है कि नहीं, उसके बाद ही हम इसको डिलीवर करेंगे। तो चलिए दोस्तों मैं इसको रिसोल्डर कर देता हूँ। दोस्तों हमारा रिसोल्डरिंग का जो काम है वो कंप्लीट हो चुका है और आप देख सकते हो इसका जो स्क्रीनशॉट मैंने आपको दिखा रहा हूँ डिस्प्ले पर, और डिस्प्ले पर जो आपको टाइम और डेट दिख रहा होगा ये माइक्रोस्कोप के अंदर सही से डेट और टाइम सेट नहीं किया हुआ है इसलिए ऐसा दिखा रहा है, इसमें आप मत जाइएगा। तो चलिए दोस्तों अब मैं इस बोर्ड को यानी कि इस सेट टॉप बॉक्स बोर्ड को हम चेक करेंगे, इसके अंदर पावर देखे कि ये चालू हो रहा है कि नहीं। उसके बाद इसको हम असेंबल करेंगे और कस्टमर को डिलीवर कर देंगे और उसको हम बोलेंगे कि इसको अपने घर के अंदर लगाने के बाद टीवी के साथ कनेक्शन करने के बाद अपना जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुआ है या नहीं, इसका एक वीडियो बना के हमें भेज दीजिएगा। तो चलिए हम इसको जल्दी से असेंबल कर देता हूं और उसके बाद इसको डिलीवर कर देता हूं।
वक्षामि यद्दस्तत्तं महाफलं या पठत्शब्दं भक्त्वा स एव विष्णुवल्लभ।
चेंज कर।
मृत्युवा।
दोस्तों आप ये जो फुटेज देख रहे होंगे ये कस्टमर ने मेरे को भेजा है। तो इस प्रकार के और भी वीडियोस अगर आप देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए और हमारे को बताइए कि इस वीडियो के अंदर आपको क्या अच्छा लगा है नीचे कमेंट करके। और आप अगर किसी भी चीज़ के ऊपर वीडियो देखना चाहते हो पर्टिकुलर किसी भी टॉपिक के ऊपर तो नीचे कमेंट करके हमें बताइए, आपको उसके ऊपर बहुत ही जल्द वीडियो बना के आपको सामने पेश कर दूंगा। और इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उन लोगों को भी पता चले कि इस तरह का प्रॉब्लम कैसे सॉल्व किया जाता है।